Hello sir, good morning, कैसे हैं आप? मैं बहुत बढ़िया sir. Next week sir, next week visit मत करो, Ashiana Amarah का फेज टू लॉन्च होने वाला, जितना जल्दी हो सके पॉसिबिलिटी हो विजिट कर लो, ज्यादा दिन का प्रोजेक्ट नहीं रहेगा, मात्र दो दिन के अंदर सोल्ड आउट हो जाएगा। फिर मत बोलना कि भाई साहब आपने बताया नहीं मुझे। हाँ आप आ जाओ, जितना जल्दी हो सके आप आ जाओ, विजिट कर लो। ठीक है सर, मैं आपको इधर ही मिलूंगा। डन है sir, done. So hello my YouTube family, तो कैसे हैं आप सब दोस्तों? होप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, इस वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट देना है आशियाना, जैसा कि आप मेरे बैक साइड में देख पा रहे हैं, Ashiana Amarah, Amarah इस प्रोजेक्ट का नाम है, आशियाना बिल्डर का नाम है। जो कॉन्सेप्ट है वो रहेगा किड सेंट्रिक होम का कॉन्सेप्ट रहेगा। दोस्तों ये अपना फेज टू लॉन्च करने वाला है विद इन फ्यू डेज। जो फेज वन था वो टोटली सोल्ड आउट हो गया था विद इन टू डेज। जी हाँ दोस्तों, मात्र दो दिन के अंदर सोल्ड आउट होने वाला बहुत ही रेयर ऐसे प्रोजेक्ट होते हैं जो मात्र दो दिन में, शायद मुझे तो कोई पता नहीं जो दो दिन के अंदर सोल्ड आउट हुआ, पर हाँ ये प्रोजेक्ट मात्र दो दिन के अंदर सोल्ड आउट हो गया था। सोल्ड आउट होने के बाद अपना लॉक वगैरह करके निकल गए। हाँ वो वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, सोल्ड आउट हो चुका है फिर भी प्रोजेक्ट बिकने लग रहा है, वो वाला कॉन्सेप्ट नहीं। Sold out means sold out, open है मींस ओपन है, ये वाला कॉन्सेप्ट। आशियाना की जो सबसे अच्छी चीज लगती है ना वो यही होती है। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बिल्डर के बारे में समझ लेते हैं, बिल्डर है कौन, कितना पुराना बिल्डर है। सो गाइस जो ये बिल्डर है ये 1979 से वर्किंग है, पैन इंडिया वर्किंग है, और बाकी इसको अप्रॉक्स 43 ईयर हो चुके हैं आ, काम करते हुए रियल एस्टेट में। इन्होंने मुंबई में भी काम कर रखा है, चेन्नई में भी काम कर रखा है, जयपुर में भी काम कर रखा है, सोना में भी काम कर रखा है, बिहार में भी काम कर रखा है और धारवीड़ा में भी काम कर रहा है। तो पैन इंडिया कंपनी है, बहुत सारे प्रोजेक्ट है जो ऑलरेडी डिलीवर्ड है इनके। और जो सबसे अच्छी बात क्या है ना इस बिल्डर की, आप ना सर्वे करना इस, इस बिल्डर के बारे में, कभी भी ना आपने कभी कोई नेगेटिव रिव्यू नहीं सुना होगा इस प्रोजेक्ट के। कंस्ट्रक्शन की, कंस्ट्रक्शन के बारे में नहीं सुना होगा, लेट के बारे में नहीं सुना होगा कि लेट प्रोजेक्ट डिलीवर्ड करता है। जो कंस्ट्रक्शन की अगर हम बात करते हैं, one of the most finest construction है इसकी। आप इसके प्रोजेक्ट विजिट करो, इसके जितने भी बायर है ना इस प्रोजेक्ट में, वो एग्जिस्टिंग ही क्लाइंट है जिन्होंने आशियाना के अंदर ऑलरेडी प्रोजेक्ट ले रखे हैं, क्योंकि इसका जो ट्रस्ट वैल्यू है ना आशियाना को बहुत अच्छी बनी हुई है। मार्केट में जो ट्रस्ट वैल्यू है ना वो बहुत अच्छी बनी हुई है, जैसे डीएलएफ की बनी हुई है। डीएलएफ का कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च होता है ना, विद इन फ्यू डेज के अंदर टोटली सोल्ड आउट हो जाता है, डिपेंड्स कितना बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो वो ही फेस वैल्यू आशियाना ने ना मार्केट में बना रखी है। इसके जो प्रोजेक्ट है कहीं भी लॉन्च होते हैं ना, बहुत ही जबरदस्त भीड़ रहती है। बाकी देखो थोड़ा बहुत तो लोकेशन भी मैटर करता है। जो 93 है ये एक ऐसी लोकेशन है, ये 93, 94, 95 थोड़ी सी बैकएंड की लोकेशन है, फिर भी देखो इसका जो प्रोजेक्ट है मात्र दो दिन के अंदर सोल्ड आउट हो गया। तो एक ब्रांड है आशियाना के नाम से, मतलब एक कोई बंदा लेता है ना तो ये कनेक्ट करता है, दिल से कनेक्ट करने वाला बिल्डर है, दिल से कनेक्ट है, बंदों की सुनता है, कस्टमर की सुनता है। कस्टमर कभी भी ना आपको नेगेटिव रिव्यू नहीं देंगे इसके बारे में, कस्टमर कभी ना गाली नहीं, गलोच नहीं करेंगे इस बिल्डर को, क्योंकि ना ये मौका ही नहीं देता। कंस्ट्रक्शन के मामले में बहुत अच्छा है, फाइनेस्ट बिल्डर है, बहुत अच्छा बिल्डर निकल के आया है। एक्चुअली इसका ये पहला प्रोजेक्ट है गुड़गांव में, तो इसलिए भी एक हम रीज़न कह सकते हैं विद इन टू डेज के अंदर सोल्ड आउट हो जाता है, ये भी एक रीज़न है, क्योंकि बाहर तो इसके काफ़ी प्रोजेक्ट है पर गुड़गांव में इसका पहला प्रोजेक्ट है जो कि phase one totally sold out है, फेज टू ये लॉन्च होने वाला है विद इन फ्यू डेज। उसलिए आप मुझे कांटेक्ट कर लेना, पीडीएफ के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर लेना। बाकी वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी होने वाली है। इस वीडियो के अंदर मैं प्रॉपर आपको अंदर जाके सैंपल फ्लैट भी विजिट कराऊंगा, एग्जैक्ट सैंपल फ्लैट जो आपको मिलने वाला है वो भी दिखाऊंगा, क्या कॉन्सेप्ट है, किड सेंट्रिक कॉन्सेप्ट क्या है वो भी आपको एक्सप्लेन किया जाएगा। बाकी जो किड सेंट्रिक होम जो प्रोजेक्ट का नाम रखा गया है वो इसलिए रखा गया है क्योंकि इस प्रोजेक्ट के अंदर बच्चों की एमिनिटीज पे बहुत ध्यान दिया गया है। जो किड सेंट्रिक होम आप एज अ बोल सकते हो मिनी स्कूल आपको बच्चों के लिए मिल जाता है, जिसकी कोई फीस आपसे नहीं ली जाती है, जिसके अंदर म्यूजिक क्लासेस होती है, डांस क्लासेस होती है, ड्राइंग क्लासेस होती है, मोस्टली जो भी एमिनिटीज होती है, स्केटिंग रिंग है वहाँ पे स्केटिंग कराई जाती है। जो भी एक लिस्ट बनी हुई है उसको मैं आपको वीडियो के अंदर एक स्क्रीनशॉट भी डाल दूंगा कि क्या क्या एमिनिटीज बच्चों के लिए मिलती है। बाकी इस प्रोजेक्ट के अंदर जो सबसे अच्छी खासियत क्या है, हर एज के बंदों पे फोकस किया गया है। हर एज के बंदे मींस तीन साल के बच्चों पे भी फोकस किया है, अठारह साल बंदों के लिए भी फोकस किया, दस साल वाले बच्चों के लिए भी फोकस किया है, जो बुजुर्ग है उन पे भी फोकस किया है। हर बंदों पे हर एज एरिया को देखते हुए इस प्रोजेक्ट को डिजाइन किया गया है। बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और जो प्राइस आ रहा है ना वो बहुत ही अच्छा लेके आए हैं। इस प्राइस में आपको लिटरली ऑल ओवर गुड़गांव में चीजें नहीं मिलेगी फिलहाल, इससे कम तो मिलेगी नहीं, इसकी मैं बेट लगा सकता हूं आपको। जो रेट निकल के आता है approx six thousand eight hundred rupees per square feet का रेट निकल के आता है। बाकी प्राइसिंग के लिए और इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप प्लीज आप मुझे कोऑर्डिनेट कर लेना। प्राइस मैं आपको फोन पे बताऊंगा क्योंकि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है प्राइस का, इसलिए मैं आपको कमिट नहीं करूंगा प्राइस का। आप मुझे प्राइस के लिए आप मुझे नीचे कोऑर्डिनेट कर लेना नीचे दे नंबर पे। बाकी बार चलते हैं अंदर, इसकी साइट विजिट करते हैं, लोकेशन विजिट करते हैं और इसका सैंपल फ्लैट विजिट करते हैं और क्या क्या एमिनिटीज ये दे रहा है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलो चलते हैं। सो गाइस अब हम कर लेते हैं सैंपल फ्लैट विजिट जिसका साइज है बारह सौ पाँच स्क्वायर फीट। ठीक है, जैसे ही हम एंट्री लेते हैं ये एक फोयर एरिया आपको मिल जाता है, सो that कि कोई भी बंदा आपकी अगर बाहर कोई डिलीवरी बॉय भी है तो आपकी मेन जो प्राइवेसी है वो मेंटेन रहती है। ठीक है, तो ये अपना फोयर एरिया आ जाता है। फोयर एरिया के बाद ये अपना आ जाता है लिविंग एरिया, ये लिविंग एरिया आ जाता है। और जैसे ही आप थोड़ा सा राइट में देखेंगे तो ये आ जाता है हमारा डाइनिंग एरिया। और जो इस प्रोजेक्ट की जो खासियत है, जो इस प्रोजेक्ट की जान है ना, वो है डेक एरिया, जो कि मेरा खुद का पर्सनल है और जिन्होंने भी फेस वन में लिया था उनका भी सबका फेवरेट है, वो है डेक एरिया, जो कि मैं आपको विजिट कराने वाला हूं। ये है हमारा डेक एरिया, जिसका जो साइज है अप्रॉक्स एक रूम के बराबर निकल के आता है। देखो इस डेक एरिया का फायदा क्या है, इस डेक एरिया का फायदा ये है कि रेनी सीजन हो, ठीक है, अगर आपको धूप लेनी है सर्दी में, आप अपनी फैमिली के साथ चाय कॉफी पकोड़े एंजॉय कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी फील आती है इस डेक एरिया के अंदर बैठ के जब आप चाय कॉफी इंजॉय करते हैं, क्योंकि ये एज अ बालकनी आप नहीं बोल सकते, क्योंकि ये काफी अच्छा स्पेस है। यहाँ पे अप्रॉक्स ज्यादा भी नहीं कह सकता, आप सात आठ बंदे बैठ के यहाँ पे टी कॉफी इंजॉय कर सकते हैं। ये मेरा फेवरेट पार्ट है जो कि इस प्रॉपर्टी का है, ठीक है। अब जैसे कि हम जैसे ही एग्जिट लेते हैं डेक एरिया से, आपको मैंने दिखाया, ये आ जाता है हमारा लिविंग एरिया, और लिविंग एरिया के जस्ट राइट में आप देख पाएंगे ये आ जाता है हमारा डाइनिंग एरिया। अब जैसे हम एंट्री ली, लेफ्ट में हमारे आ जाता है किचन। जो किचन की जो सबसे अच्छी खासियत है ना, इस साइज का किचन आपको जल्दी से नहीं मिलेगा किसी प्रॉपर्टी में। इसकी डायमेंशन क्या साइज है वो एग्जैक्ट मैं आपको वीडियो में नीचे लिख दूंगा, सो that कि आपको क्लियरिटी रहे। बाकी आप मुझसे पीडीएफ भी मंगवा सकते हैं, मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगा, उसके अंदर हर रूम के साइजेस वगैरह मेंशन है। और इस रसोई की एक खासियत और है, ये आप स्पेस देख पा रहे हैं, ये स्पेस काफी बड़ा स्पेस है, मे बी आपको वीडियो में समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, काफी बड़ा स्पेस है। इसको आप as a store room use कर सकते हो, as a puja room use कर सकते हो, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। अब जैसे ही हम एग्जिट लेते हैं, ठीक है, स्पेस आप देख पा रहे होंगे जो डाइनिंग के लिए जो स्पेस है, ठीक है, डाइनिंग के लिए जो स्पेस है काफी अच्छा स्पेस है, फिर भी मिड में आपके लिए स्पेस बच जाता है काफी। यहाँ भी काफी अच्छा स्पेस मिल जाता है आपको लिविंग में, और डाइनिंग में भी काफी अच्छा स्पेस मिल जाता है। अब हम विजिट कर लेते हैं रूम। जो पहला रूम आता है हमारे जस्ट राइट में, जो ये वाला रूम है, ये हम एज अ कह सकते हैं किड्स के लिए ये रूम है, किड्स रूम बोल सकते हैं आप इसको। इसके अंदर जो इसका साइज है बहुत ही डिसेंट है, और इसके अंदर आपको बालकनी भी मिल जाती है। जो ये बालकनी है ये रनिंग बालकनी है, मीन्स यही बालकनी अपना जो मेन मास्टर बेडरूम है वहां पे कनेक्ट करती है, ठीक है। यहाँ पे आपको एज आ दिखा रखा है कि आप डबल बेड लगा सकते हैं ऊपर नीचे, आपके अगर दो बच्चे हैं उनके लिए सफिशिएंट है। यहाँ पे अपना वुडन वर्क का लगा रखा है, ठीक है। और ये आ जाता है हमारा वॉशरूम। वॉशरूम भी देखेंगे बहुत ही अच्छा साइज है। और जैसे ही हम एग्जिट लेते हैं इस रूम से, मीन्स जैसे एग्जिट लेते हैं ये आ जाता है जस्ट राइट में हमारा मास्टर बेडरूम। मास्टर बेडरूम हम लास्ट में विजिट करेंगे, उसका साइज तो बहुत अच्छा है और लिटरली बहुत ही शानदार बना रखा है। अब हम पहले कर लेते हैं ये वाला रूम, मीन सेकंड रूम। इसके साथ जो वॉशरूम जो आप ये देख पा रहे हैं ये अटैच्ड वॉशरूम रहेगा, मीन्स कॉमन एरिया लिविंग और लिविंग एरिया के लिए, और जो इस रूम के लिए ये कॉमन रहेगा। यहाँ पे एक गेट दिया हुआ है और जो दूसरा गेट दिया हुआ है वो इंटरनली दिया हुआ है रूम के अंदर। और आप एक बार रूम का प्लीज साइज जरूर दिखा दीजिएगा, बहुत ही प्यारा, बहुत ही डिसेंट रूम साइज आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्टडी टेबल भी लगा रखा है, यहाँ पे एक चेयर भी लगा रखी है, यहाँ पे एक लैंप भी लगा के दिखा रखा है, सो that कि आपको अंदाजा लग जाए क्या रूम साइज है। यहाँ पे अलमीरा के लिए अलग से स्पेस दे रखा है, सो that कि आपका जो रूम साइज है वो डिस्टर्ब ना हो। ये अलग से साइज है, ये मेंशन आपको जब मैं पीडीएफ शेयर करूंगा उसके अंदर मेंशन है कि ये कितने साइज का है और ये एग्जैक्ट कितने साइज का है। और ये आ जाती है हमारी बालकनी। बालकनी का साइज भी आप जाके दिखा सकते हैं, बहुत ही अच्छा साइज है बालकनी का।
सो गाइज अब ये रूम विजिट करने के बाद अब हम कर लेते हैं अपना मास्टर बेडरूम विजिट, जो कि सबसे अच्छा साइज है और बहुत ही अच्छा आपको वहाँ पे स्पेस मिल जाता है कबर्ड्स के लिए। जैसे यहाँ से एग्जिट लेते हैं, जस्ट राइट में हमारे यह आ जाता है मास्टर बेडरूम। यहाँ पे मास्टर बेडरूम भी आ चुका है, यहाँ पे स्टडी टेबल भी आ चुका है, डेकोरेटिव आइटम्स भी लगा रखे हैं। यहाँ पे एक टेबल, लैंप टेबल साइड में भी लगा हुआ है, एक टेबल यहाँ पे भी लगा हुआ है। फिर भी आप देख सकते हो कितना स्पेस है। एंट्री पे भी आपको स्पेस मिल जाता है, ये स्पेस भी आपको मिल जाता है। ये हो गया हमारा मास्टर बेडरूम। अब जो कबर्ड्स के लिए जो स्पेस दे रखा है कंपनी ने, ये स्पेस अलग है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अलमीरा के लिए स्पेस है, ये आप दिखा सकते हैं, ये स्पेस अलग से मिलता है। It's depend on you, आप कैसे इसको बनाना चाहते हैं। कंपनी आपको वार्डरूम्स वगैरह नहीं लगा के देती है, वुडन वर्क करके नहीं देती है, ठीक है। इसके साथ जो ये अपना वॉशरूम आता है, मीन्स टॉयलेट आता है, उसका साइज भी आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। सो गाइस इसके साथ ना हमको बालकनी मिल जाती है, जैसा कि मैंने आपको बताया था रनिंग बालकनी आपको मिल जाती है। ये वाली रनिंग बालकनी है, जो कि यही बालकनी आपको जो आपको फर्स्ट रूम दिखाया था मैंने, किड्स रूम, उसके साथ अटैच्ड करती है। बालकनी आपको हर रूम के अंदर मिलती है और प्लस आपको डेक एरिया अलग से मिल जाता है। सो गाइज इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी इस बजट में, लिटरली कह रहा हूँ, पूरे गुड़गांव में घूम लेना। एक प्रोजेक्ट और है जो इसी बजट में आता है, पर हाँ जो लुक, जो लुक एंड फील, जो मीन्स एक होता है ना ब्रांड के साथ जा रहे हैं, जो लुक एंड फील आपको यहाँ आएगी ना वो और कहीं जल्दी से नहीं आ पाएगी। आप इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में ना एक बार सर्वे करना, नेट पे वीडियो डालो, यूट्यूब पे सर्वे करो, आपको कभी भी एक सिंगल वीडियो नेगेटिव नहीं मिलेगी आशियाना के बारे में। आशियाना आज का ब्रांड नहीं है, आशियाना 47 ईयर से काम कर रहा है मार्केट में, one of the most finest builder है, ठीक है। तो अभी इसका जो गुड़गांव में ये फेज टू लॉन्च हुआ है, आशियाना का फेज टू, इस बार जो पिछला जो फेज वन लॉन्च हुआ था, आप यकीन मानो फेज वन मात्र दो दिन के अंदर बिक गया था। और अब जो ये प्रोजेक्ट है, उम्मीद लगाई जा रही है ये भी दो से तीन दिन के अंदर टोटली सोल्ड आउट हो जाएगा। सो गाइज इस बार डिले मत करना, ईओआई Form जल्दी फिल कर देना, क्योंकि ईओआई Form फिल करोगे वो हमारी पावर है, उसी की वजह से हमको यूनिट मिल सकती है। नहीं तो जो बंदे लास्ट में आए ना, मैंने खुद छह चेक वापस दिए क्योंकि यूनिट नहीं मिल पाई, क्योंकि वो लेट आए थे, उन्होंने ईओआई Form भरने में डिले कर दिया था, लेट कर दिया था। सो इस बार ये गलती मत करना, ईओआई Form जल्दी से मुझे कांटेक्ट करो नीचे दिए हुए नंबर पे। सबसे पहले ईओआई Form फिल करो और कॉल करके मुझसे इस प्रोजेक्ट के बारे में और पूछो, क्या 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 एमिनिटीज मिल रही है, क्या इंटरनली एमिनिटीज मिल रही है, क्या इस प्रोजेक्ट में अलग है, क्या जो किड सेंट्रिक होम है क्यों रखा गया है इसका नाम, क्या कॉन्सेप्ट है प्रोजेक्ट लेके। ये कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रोजेक्ट है, ये सिर्फ एक ऐसा नहीं कि आपको बिल्डिंग खड़ी करके दे दी, ये कॉन्सेप्ट बेस्ड प्रोजेक्ट है और one of the most finest project of new Gurgaon. और इस बजट में मैं आपको बैट लगा के दे रहा हूँ, इतनी एमिनिटीज जो ये कंपनी आपको दे रही है, इतनी ग्रीन एरिया, जो बिल्डर का नाम है, आपको इस बजट में ऑल ओवर न्यू गुड़गांव में तो अभी फिलहाल तो है नहीं।
और जो हाइक बन रही है ना इस प्रोजेक्ट की, बहुत ज़्यादा हाइक बनी है, ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। आप ई Form जल्दी से फिल कर देना। उस प्रोजेक्ट की डिटेल्स जानने के लिए मुझे कॉन्टैक्ट करना नीचे दिए नंबर पे। और हाँ, वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे जब ही आपको पता चलेगा ये प्रोजेक्ट कब लॉन्च होने वाला है, क्या इसकी फर्दर डिटेल्स है, कब इसका रेरा आने वाला है, कब इसकी लॉन्चिंग होने वाली है, एक्स वाई जेड जो डिटेल्स है आपको मेरे YouTube चैनल के माध्यम से मिलेगी। ठीक है, आप प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। And thank you so much for watching full video.